चलो बच्चे लोग, ये 33 वन थर्ड बड़ा प्रॉब्लम देने वाला नंबर लगता है। इसका कुछ सिंपल ट्रिक्स लॉजिक के साथ समझ लो तो आगे कभी दिक्कत नहीं होगा। पांच मिनट लगेगा, फटाफट समझ लेते हैं। समझो पहले ना 33 वन थर्ड का टेबल सीखो सर। सर टेबल, अरे ज्यादा दूर नहीं जाऊंगा, फोर प्लेसेस तक। 33 one third one times is how much? 33 one third only. 33 one third two times. अब जिनको टेबल नहीं आता है कोई जरूरत नहीं, आपको पता है ना टू टाइम्स मतलब दो बार ऐड करना है भाई। 33 प्लस 33 कितना होता है? 66, और one third plus one third two third, तो ये 66 क्या हो जाएगा? टू थर्ड। और 33 वन थर्ड थ्री टाइम्स कितना होगा? तो that is, देखो 33 तीन बार 99 और one third one third one third तीन बार ऐड करोगे three by three that is one, that is simple है 100। समझ में आया? और 33 अगर किसी को ऐसे समझ में नहीं आ रहा 100, एक बच्चा बोला गलत है, तो उनके लिए, उनके लिए देखो मैं समझाता हूं आपको, maths करना नहीं आता। 33 थ्री से कितना होता है? 99 plus one hundred, so this is 100 by three into three, कटेगा तो 100 ही आएगा, गलत कुछ नहीं है। आपको maths अगर नहीं आता तो मैं क्या कर सकता हूं, ठीक है। आगे 33 वन थर्ड फोर टाइम्स, मतलब 100 तो आ ही गया था समझ, तीन बार में, तीन बार में 100 आ गया, तो एक बार और 33 वन थर्ड जोड़ोगे तो कितना आएगा? 133 वन थर्ड। बोलो इतना दूर क्लियर है? तो पहले तो ये टेबल लिख के रखो कहीं पर, जहां पर भी आप नोटिंग कर रहे हो प्लीज नोटिंग कर लो, सिर्फ देखने से नहीं होगा, आप प्लीज नोटिंग कर लो ये पहले टेबल इतना दूर कि 1 टाइम्स 2 टाइम्स 3 टाइम्स एंड 4 टाइम्स कितना होता है, नोटिंग कर लो सर। आपको चाहिए मैं ट्रिक बता देता हूं सर, अब ये जिंदगी भर काम आएगा, आपका कैलकुलेशन बहुत फास्ट हो जाएगा, क्योंकि आप मेरे से क्वेश्चन इसलिए पूछ रहे थे कि मैं बहुत फटाफट कैलकुलेशन कर रहा था। यहां तक लिख लिया। अब मान लो केस 1 करते हैं, आपको ऐसे दे गया, मान लो ऐसे बोला है प्रॉफिट इज 33 1/3% ऑन कॉस्ट, आपको ये लाइन दे दिया। और मान लो आपको किसी सामान का सेल प्राइस दे दिया है 4 लाख रुपए, और आपसे मैंने पूछा बताओ इस सामान का कॉस्ट प्राइस कितना है और प्रॉफिट कितना है। तो सबसे पहले सॉल्यूशन समझो सर, इसका सॉल्यूशन किस तरह से होना चाहिए सर।
साथ साथ हैं सब, समझो। मैं लिखता हूं ऐसे, सीपी एसपी प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना बोला है 33 1/3, तो मैंने लिखा 33 1/3। जिसके ऊपर ऑन बोलता है वो 100 होता है, ऑन कॉस्ट बोला है तो कॉस्ट 100 है। तो लॉजिकली सोचो, किसी सामान का कॉस्ट प्राइस 100 है, उसमें प्रॉफिट बेचने पे 33 1/3 आएगा, तो सेल कितने में करेंगे 133 1/3। अब मुझे एक सामान है उसका कॉस्ट निकालने के लिए पूछा है जिसका सेल प्राइस कितना है 4 लाख, और तुम लोग तो मेरा मंत्रा जानते ही हो, जो जो है उसको उसी से डिवाइड करो और जो चाहिए मल्टीप्लाई करो। अगर नहीं पता है तो यूट्यूब चैनल में, मेरे यूट्यूब चैनल पे एक दिया हुआ maths trick बोल के उसको देख लेना, ठीक है ना। तो भैया ये कौन सा है, 4 लाख सेल प्राइस है, तो इसको आप किससे डिवाइड करोगे, सेल प्राइस से। निकालना क्या है, कॉस्ट प्राइस, यानी 100 से। अब जिनको शॉर्टकट पता है, वो टेबल पता है, वो दिखाई दे रहा होगा 33 1/3 ये 3 टाइम्स होता है और ये कितना 4 टाइम्स, मतलब 3/4 निकालना है, हिंदी बात। अब कैलकुलेटर ले लो, अब 1/3 लेके खेलना नहीं पड़ेगा। 4 lakh into 3 divide by 4, oh my god, ये कितना आ गया 3 लाख। बोलो पल्ले पड़ा, आसान तरीका लगा। हाँ एक, एक और सर, सर आपने तो प्रॉफिट भी निकालने बोला था सर, हाँ तो निकाल लो ना, अब तो लॉजिक समझ ही गए हो। 4 लाख दिया हुआ था हमें, 4 लाख कौन सा प्राइस है, सेल प्राइस, तो सेल प्राइस को सेल प्राइस से डिवाइड करो। क्या निकालना है आपको, प्रॉफिट। प्रॉफिट कितना है 33 1/3, इससे मल्टीप्लाई करो। अब बच्चे ये देख के बोलते हैं कैलकुलेटर में कैसे कैलकुलेट करें, आसान है ना भाई, आपको टेबल सिखा तो दिए। ये 1 टाइम्स है और ये कितना टाइम्स है, 4 टाइम्स, मतलब 1/4 करना है, 1/4 करोगे तो कितना आ जाएगा, 1 लाख आ जाएगा। बोलो समझ में? ये छोटा सा प्यारा सा ट्रिक है सर, अगर आप समझ लो तो अच्छा है सर, ठीक है सर। तो thank you so much, bye bye. शायद मैं कुछ सिखा पाया आपको।